Hey guys, I am Ambika from Guidely. आज हम bank exams के प्रीलिम एग्ज़ाम्स के स्ट्रेटजी के बारे में बात करने वाले हैं और ये स्ट्रेटजी मैंने दो लोगों के लिए बनाई है, एक बिगनर्स और एक ऑलरेडी प्रिपेयर्स। ठीक है, तो यदि हम ऑलरेडी प्रिपेयर्स के लिए बात करेंगे तो ऑलरेडी प्रिपेयर्स ने अपने सारे बेसिक्स वगैरह पहले से अच्छे करके रखे होंगे, उन्हें अपने सारे बेसिक्स चैप्टर पढ़ लिए होंगे हर एक सब्जेक्ट के। तो उनके लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ मॉक डाला है To Do List में कि उनको डेली बेसिस पे या फिर एक या दो दिन में फुल लेंथ मॉक देना चाहिए प्री का, जिस भी एग्ज़ाम को वो टारगेट कर रहे हों या मतलब या जो भी एग्ज़ाम उनका प्रायोरिटी हो, ibps का कैलेंडर में ibps po हो, R R B P O हो या sbi का एग्ज़ाम्स हो, उनको बस अपनी जो भी एग्ज़ाम है ना उनका एक फुल लेंथ मॉक देना है डेली में या फिर दो दिन में एक मॉक देना है और उसके एनालिसिस पे फोकस करना है। ओके, और जो बिगनर्स हैं, बिगनर्स के लिए बस एक एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा, क्या? बेसिक पे काम करना पड़ेगा, क्योंकि आप लोगों ने अभी अभी स्टार्ट किया है और आपके बेसिक कवर नहीं होंगे, तो आपको पहले शुरू में एक से डेढ़ महीने अपने बेसिक्स पे काम करने हैं। हर एक टॉपिक के बेसिक अच्छे करने हैं, मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश, इन तीनों के बेसिक्स अच्छे करने हैं आप लोगों को। तो हर एक टॉपिक के जब बेसिक आप अच्छे करोगे तो ऐसा नहीं कि आप एक दिन में ही एक एक टॉपिक ख़त्म कर रहे हो, आपको प्रॉपर दो तीन दिन हर एक टॉपिक को देने हैं ताकि आप आराम से उसका पहले वीडियो लेक्चर देख के टीचर से सीख लो, देन सेकेंड डे उसके प्री लेवल के सारे क्वेश्चंस, देन थर्ड डे उसके मेंस लेवल के सारे क्वेश्चंस लगाओ। क्योंकि जब हम बेसिक कवर करते हैं तो हम एग्जाम टारगेट नहीं देखते हैं कि प्री है या मेंस है। जब हम बेसिक कवर करते हैं तो हम हर एक टाइप के क्वेश्चन करते हैं, वो ईजी लेवल भी हो, मॉडरेट लेवल भी और डिफ़िकल्ट लेवल भी, ताकि मेंस तक कवर हो जाए बेसिक। ओके, और जब आप अपने बेसिक कवर करोगे तो आप मॉक को हमेशा क्या ऐसे स्किप नहीं करोगे, आपको वीकली मॉक देना है तब। तो जिस भी एग्ज़ाम को आपने टारगेट करने का सोचा है, जो भी एग्ज़ाम आपका प्रायोरिटी है, उसका एक वीकली मॉक आपको देना है और उसका एनालिसिस करना है। ओके, और जब आपका बेसिक कवर हो जाए, जब आपके बेसिक्स ख़त्म हो जाए सारे सब्जेक्ट के, तब आपको वैसे ही डेली बेसिस पे या फिर दो दिन में एक मॉक देना है फुल लेंथ, जिस भी एग्ज़ाम को आप टारगेट कर रहे हो, और उसके एनालिसिस पे फोकस करना है। ठीक है, एनालिसिस में फोकस में बस आपको ध्यान देना है कि जो गलतियाँ आपने मॉक में आज की हैं वो कल ना हो आपसे। ठीक है, अब गलतियाँ क्या हो सकती हैं आपसे मॉक में, या तो आपने जल्दी जल्दी किया होगा, स्पीड पे फोकस करने के चक्कर में आपने एक्यूरेसी पे ध्यान नहीं दिया होगा। गलतियाँ आप क्या कर सकते हो, हो सकता है शुरू में कोई पज़ल आ गई हो रीजनिंग में, ज़्यादा जानबूझ के एग्जामिनर या फिर जो मॉक होते हैं उसमें जानबूझ के शुरू में पज़ल या डीआई वगैरह थोड़ी सी ट्रिकी डाल देते हैं ताकि बच्चे उसमें फंस जाते हैं, चार चार पाँच पाँच मिनट लग जाते हैं, या तो वो बनती हैं या वो नहीं बनती हैं फिर। तो ये सब ट्रैप जो होते हैं जिसमें हम फंस जाते हैं, जिसकी वजह से हम एक डिफ़िकल्ट क्वेश्चन करने के चक्कर में बहुत सारे ईजी क्वेश्चंस को छोड़ देते हैं जो हमारे लिए डुएबल भी थे और बहुत ईजी भी थे। ऐसी गलतियाँ होती हैं। तो आपको बस एनालिसिस में यही फोकस करना है कि आपकी जो आज गलतियाँ हुई ना वो कल आप ना दोहराओ। ठीक है, और आपको एक्यूरेसी पे पूरा फोकस करना है, क्योंकि आप प्रैक्टिस करोगे ना तो धीरे धीरे करके आपकी स्पीड इंप्रूव हो ही जाएगी एक दिन। लेकिन यदि आप शुरुआत में ही स्पीड के पीछे भागोगे ना तो आपकी एक्यूरेसी ख़राब हो जाएगी। और बैंक एग्जाम में एक्यूरेसी बहुत मैटर करती है क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होता है, ठीक है। और हमेशा याद रखना, जो भी क्वेश्चन डुएबल रहता है ना, जैसे पज़ल है या फिर डीआई वगैरह है, ये डेढ़ मिनट में, दो मिनट में डुएबल रहती है, ठीक है। यदि ये आपको तब बन रही है ना तो आप इसको करो, अदरवाइज आपको लग रहा है कि इससे ज़्यादा टाइम लग रहा है इसमें, तो आप उस वक्त के लिए ना उस क्वेश्चन को छोड़ दो, उससे मूव ऑन करके और भी बाकी क्वेश्चंस को मौका दो करने का, क्योंकि और भी क्वेश्चंस हैं जो बहुत ईजी रहते हैं, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखना कि यदि आपको दो मिनट में लग रहा है कि दो तीन मिनट हो गया और आपसे नहीं हो रहा है, तो आप ज़्यादा उसको वक्त मत दो, उस वक्त उस समय के लिए उस क्वेश्चन को छोड़ दो, बाद में भले आपको वक्त मिलता आप उसको ट्राई कर लेना। क्योंकि आप नाइन्टी नाइन परसेंट ऐसा होता है कि जब भी क्वेश्चन को आपने किया है और वो शुरुआत में आपसे प्रॉब्लम क्रिएट किया या शुरुआत में आपसे वो गलत हुआ है, तो फिर आप उसको दोबारा भी ट्राई करोगे ना तो आपसे फिर से वही गलतियाँ होंगी। इसलिए मेरी एडवाइस रहेगी आपको कि उस वक्त के लिए उसको छोड़ दो, मार्क फॉर रिव्यू कर लो, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लो, लास्ट में वक्त मिले तो आप दोबारा से उसको ट्राई कर लेना, ठीक है। और जब भी आप मॉक दो तो मॉक में शुरुआत में हो सकता है कि आपके मार्क्स कम आए, तो अपने कम मार्क्स से खुद को जज मत करना कि अभी तो मार्क्स कम आ रहे हैं, मेरे अभी मार्क्स नहीं आ रहे, पता नहीं होगा नहीं होगा। आपको ये सब ध्यान नहीं देना है। आपको बस कोशिश करनी है कि आज आपके जितने मार्क्स आए हैं या आज आपकी जितनी परसेंटाइल आई है, कल के टाइम पे या कल जब आप मॉक दो तो आपकी परसेंटाइल उससे अच्छी आए या कल के मार्क्स आपके आज से मार्क्स से अच्छे हैं। बस आपको ये फोकस करना है, ठीक है। क्योंकि धीरे धीरे करके एक दो नंबर एक दो नंबर करके आपके मार्क्स जो है वो एक दिन इंप्रूव हो ही जाएंगे। जिस भी एग्जाम को आप, जैसे आप ibps को टारगेट करो तो अभी टाइम है, धीरे धीरे करके आप दोगे तो आपके काफ़ी इंप्रूवमेंट दिखेगा, आपको खुद दिखेगा वो, ठीक है। तो आप मार्क्स को देखकर टेंशन बिल्कुल भी मत लेना। और वैसे भी जब आपने सोचा है कि आपको प्रिपरेशन स्टार्ट की ही है, आपको जब करना ही है, जॉब चाहिए ही है, तो अपना टेंशन का जोन थोड़ा शिफ्ट कर लीजिए। क्योंकि वैसे भी आप यदि टारगेट कर रहे हो इस साल के एग्ज़ाम्स को तो आपको मुश्किल से पाँच छः महीने ही पढ़ना है अभी, उसके बाद तो जो एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, देन जल्दी जल्दी एग्ज़ाम होंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो छः पाँच छः महीने ही आपको पढ़ना है, तो अपना अपना टेंशन का जोन शिफ्ट कर दो। आप ये मत सोचो कि आपके मार्क्स नहीं आ रहे तो क्या होगा, आपके फ्यूचर का आपकी जॉब लगेगी नहीं लगेगी। बेटर आप ये सोचो कि भाई आज का जो मेरा टारगेट है या जो मेरा वीकली टारगेट है, यदि मैं टेंशन लेके इनको ख़त्म नहीं कर पाया तो आने वाले मेरे सारे शेड्यूल ही ख़राब हो जाएगा। जो भी आपका मंथ का शेड्यूल है वो ख़राब हो जाएगा, या वीकली जो नेक्स्ट शेड्यूल है वो ख़राब हो जाएगा, यदि आप आज या अभी इस मंथ की या इस वीक की To Do List को ख़त्म नहीं कर पाओगे तो, ठीक है। तो आपको टेंशन लेनी है तो अपनी To Do List मेंटेन करने की टेंशन लेना, शेड्यूल पूरा ना कर पाना, कर पाने, इन सब की टेंशन लेना। बाकी ये टेंशन मत लेना कि जॉब लगेगी नहीं लगेगी, क्योंकि वो लगेगी यदि आप अपना To Do List फॉलो करोगे तो, ठीक है। बाकी प्री लेवल के लिए मॉक सबसे बेस्ट है यदि आपके बेसिक बहुत अच्छे हैं, क्योंकि मॉक ही आपको आपके वीक एरियाज़ बता सकते हैं, आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज़ बता सकते हैं, ताकि आप रियल एग्ज़ाम में उन स्ट्रॉन्ग एरियाज़ पे ही सबसे ज़्यादा काम करो और वहाँ से मार्क्स गेन कर पाओ। Okay, thank you so much.